नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे राजमा, जो कि चावल के साथ बहुत ही अच्छा बैठता है। ये Rajma Chawal बहुतों को पसंद है और बहुत ही झटपट बन जाने वाला ये हमारा खाना है, जो कि बहुत ही टेस्टी और हेल्दी भी होता है। तो उसके लिए हमें चाहिए राजमा। तो राजमा भी दो प्रकार के होते हैं, एक तो ये मैरून कलर और दूसरा चित्रा। तो आज हमें ये मरून वाला मिला तो आज मैं ये बना रही हूँ, लेकिन ज़्यादातर चित्रा ही हमें मिलता है, वो भी बहुत ही बढ़िया होता है। तो इसे हम धो के साफ़ करके रात भर के लिए सोक कर देंगे, क्योंकि इसका ना सोक होना बहुत ज़रूरी है। जब तक अच्छी तरह फूलेगा नहीं तब तक ये हमारा राजमा अच्छी तरह से पकेगा नहीं, और ये अच्छी तरह से गला हुआ ही राजमा अच्छा होता है। तो ये बिल्कुल अच्छी तरह से फूल चुका है। तो इसका पानी हम निकाल देंगे और प्रेशर कुकर में हम इसे पहले कुक करेंगे। तो एक चम्मच हम यहाँ पे नमक डालेंगे और एक से डेढ़ कप पानी डाल देंगे इसमें, ताकि अच्छी तरह से ये हमारा राजमा बॉयल हो जाए, यानी कुक हो जाए। तो इसे ढक्कन लगा के हम चार से पाँच सीटी आने तक इसे हमें पका लेना है। इसके बाद हमें कढ़ाई में अच्छी तरह सरसों का तेल और दो तेज़पत्ता के साथ एक चम्मच खड़ा जीरा और कुछ गरम मसाला हमें डाल देना है इसमें। और साथ में हम यहाँ पे आठ से दस लहसुन की कलियाँ भी छील के डाल लेंगे। कोई चॉपिंग करने की भी ज़रूरत नहीं है, आराम से अच्छी तरह से ये इस तेल में अच्छी तरह कुक भी हो जाएगा ये। कुछ सेकंड के बाद इसमें हम डालेंगे दो बड़े साइज़ का प्याज। ये भी छोटा छोटा पीस में कट किया हुआ है ताकि अच्छी तरह से ये गल जाए। तो प्याज हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ एक मिनट। एक मिनट के बाद ही इसमें हम और भी चीज़ डालेंगे, क्योंकि हमें प्याज को गलाना है। तो ज़्यादा अगर पका होगा तो हमारा ग्रेवी तैयार नहीं होगा। साथ में यहाँ दो बड़ा साइज़ का हम टमाटर डालेंगे और एक से डेढ़ इंच अदरक कूटा हुआ है, इसे भी डाल देंगे। अब क्या है कि प्याज के साथ हमारा टमाटर, अदरक सब अच्छी तरह से पकेगा, तो इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और इसी टमाटर के साथ हम डालेंगे हम कुछ मसाले और नमक। तो यहाँ पे है एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, दो बड़ा चम्मच हम डालेंगे धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच है कुटी हुई काली मिर्च, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा तीखा वाला मिर्च और एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। तो इस सभी मसालों को हम डाल देंगे इसी में और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे।
और मिक्स करने के बाद क्या करेंगे, इसी में हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, ताकि हमारा जो मसाला वो जले भी नहीं, अच्छी तरह से पके और हमारा टमाटर भी सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, चार पाँच बड़ा चम्मच, और इसे ढक करके हमें पकाना है। तब तक हम राजमा को देख लेते हैं। तो देखिए हमारा राजमा में थोड़ा भी पानी नहीं है और ये बहुत अच्छी तरह से कुक हो चुका है, देखने ही में लग रहा है, लेकिन देखिए ये दबाने से कितना अच्छी तरह से मैश हो जा रहा है। तो हमारा राजमा अच्छी तरह से कुक हो चुका है। तो दो से तीन मिनट के बाद हम देखते हैं मसाले की तरफ। तो बहुत ही सुंदर कलर लग रहा है हमारा मसाला, और ये भी हमारा पक रहा है। टमाटर भी सॉफ्ट हो गया है, प्याज भी सॉफ्ट हो चुका है और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मैश करते हुए हमें इसे पकाना है दो से तीन मिनट। इससे क्या होगा, हमारा टमाटर भी मैश हो जाएगा और प्याज और लहसुन है ना सब अच्छी तरह से मिक्स होके एक समान हो जाएगा और हमारा ग्रेवी जो है ना पक के तैयार हो जाएगा। तब खुले में हम दो से तीन मिनट और पका लेंगे इसी तरह से मैश करते हुए। तो ये हमारा जो मसाला है ना अब एकदम तैयार हो चुका है, पक चुका है, गल चुका है सारा। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे अपना राजमा जो बॉईल किया हुआ है ना, वो राजमा को ऐड कर देंगे और साथ में हम पानी भी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे हम एक से डेढ़ गिलास पानी डाल देंगे, क्योंकि ये जो राजमा है ना सूखा नहीं होता है, ग्रेवी वाला होता है। तो क्योंकि इसी के ग्रेवी में सारा टेस्ट होता है। तो अच्छी तरह से इसे हमें मिक्स कर लेना है। तो राजमा अच्छी तरह कुक हो चुका है। अब इस मसाले में क्या है, इसे हमें धीमी आंच में चार से पाँच मिनट और पकाना है। और इसमें ऐड करेंगे हम गरम मसाला एक छोटा चम्मच और थोड़ा सा डालेंगे आमचूर पाउडर, क्योंकि हमारा जो टमाटर है ना खट्टा वाला नहीं है, देसीला नहीं है। अगर खट्टा टमाटर हो तो आपको आमचूर डालने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें हम एक छोटा चम्मच आमचूर भी डाल देंगे, जिससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट होगा हमारे राजमे का। और इसे हम ढक करके और मीडियम फ्लेम में पाँच से छः मिनट तक और पका लेंगे। तो देखिए पाँच से छः मिनट हो चुका है, हमारा राजमा बिल्कुल रेडी है। तो चलिए देख लेते हैं इसका ग्रेवी कैसा है। तो ये जो राजमा है ना अभी थोड़ा सा पतला लग रहा है कि जैसे ये थोड़ा ठंडा होगा ना तो गाढ़ा भी हो जाएगा। वैसे ग्रेवी अभी है गाढ़ा, लेकिन थोड़ा और हो जाएगा। तो अच्छी तरह मिक्स करते हुए इसे हम क्या करेंगे, गैस को कर देंगे बंद और अपने प्लेटिंग करेंगे।
तो देखिए थोड़ा सा दो से तीन मिनट में ही हमारा जो ग्रेवी है ना थोड़ा सा थिक सा लग रहा है। तो इसे हम प्लेटिंग करेंगे। ये चावल के साथ इसका बहुत बढ़िया कॉम्बिनेशन है। तो इस तरह से राजमा आप बना लीजिए। आप इसे कचौड़ी के साथ भी खा सकते हैं, चावल के साथ भी खा सकते हैं, यानी ब्रेकफास्ट से ले करके आप लंच में भी इसे अच्छी तरह से खा सकते हैं। और ये देखिए कितना बढ़िया और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी बना है, जो कि झटपट बना है, कोई ज़्यादा ताम झाम नहीं है। सिर्फ अच्छी तरह से पहले हमको राजमा को भिगोना है। आठ से दस घंटा भिगोने के बाद इसे अच्छी तरह बॉयल करना है और उसके बाद आप ग्रेवी बनाइए और डालिए, बहुत ही टेस्टी यमी बनता है। और ये चावल के साथ हमने सर्व किया है। तो आपको इसकी रेसिपी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हों तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।